ये देखिए, मुंह में रखते ही घुल जाने वाले रुई जैसे नरम और एक एक दाना खिला ये सूजी के Laddu, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। मैं परफेक्ट मेजर बताऊंगी आपको। इसके लिए ना आपको चाशनी बनाना ना मावे की ज़रूरत, बहुत ही आसान सी रेसिपी है। आप इसको ट्राई करेंगे तो सारी मिठाइयाँ फीकी लगेंगी।
Hello everyone, welcome back to our channel. Hello friends, Poonam स्वागत करती हूँ आपको cooking passion by Poonam Sahu में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक न्यू रेसिपी लेकर आ गई हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। अगर मेरे चैनल को फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे मेरे आने वाले न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर किए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी रेसिपी आप कैसे एंजॉय करोगे। और इस sooji laddu को बनाने के लिए मैंने ये दो कटोरी मेजर करके सूजी ली है। आपके किचन में मोटी वाली बारीक वाली कोई भी हो, बट अगर मोटी सूजी होगी तो ज़्यादा परफेक्ट दानेदार बनेगा, बट फाइन भी होगी तब भी मैं जो तरीका आपको बताऊंगी बिल्कुल दानेदार ही बनेगा। और इस कटोरी से मैंने दो कटोरी भर के लिया है सूजी। आपको मेजर रखना बहुत ज़रूरी है, उसी अकॉर्डिंग सारी चीज़ें लेनी। और इसी से मैंने दो कटोरी ये मिल्क लिया है। ऐसा नहीं फुल पर चाहिए, जो रेगुलर मिल्क हो बट गर्म नहीं होना चाहिए, रूम टेम्परेचर पे हो, आप उसको ले सकते हैं। और मैंने ये घी लिया है फोर टेबल स्पून जितना है। अभी कम लगेगा फ्रेंड्स, हम यूज करेंगे तो और ले लेंगे। मैंने दो कटोरी सूजी लिए तो एक कटोरी मैंने ये बूरा लिया है जो चाशनी से बनता है। अगर ना हो तो आप पिसी चीनी भी डाल सकते हैं। और मैंने ये बिल्कुल ताज़ी मलाई ली है, मेरा एक दिन का ही है। आपको फ्रिज में रखी हुई मलाई का बिल्कुल यूज नहीं करना, अगर एक दिन भी पुरानी हो तो आपको नहीं लेना है, नहीं laddu में टेस्ट चेंज हो जाएगा। और मैंने थोड़े से बादाम, काजू और किशमिश लिए। अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं या फिर बिना ड्राई फ्रूट के भी बना सकते हैं आप। कढ़ाई में सबसे पहले हम सूजी को डालेंगे। गैस का फ्लेम मैंने लो मीडियम रखा है। आपको घी ऑयल कुछ भी अभी नहीं डालना। वैसे फ्रेंड्स इसमें ऑयल का यूज ही नहीं करना है, आपको घी का ही यूज़ करना, बट अभी नहीं डालना है। अब इसको हम कंटिन्यू चलाते हुए भूनेंगे लो मीडियम पे। बहुत ज़्यादा इसका कलर नहीं डार्क करना, बस हमें इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगती है ना। और मैं भी अभी आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखा दूँगी कि किस स्टेज तक आपको इसको रोस्ट करना है। बट आपको कंटिन्यू चलाना है, छोड़ना नहीं है। और लो मीडियम पे ही भूने, हाई पे नहीं। ये देखिए, अब मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, बिल्कुल आपको हल्का हल्का इसका कलर चेंज हो गया ऐसा लग रहा है ना, बस इसी स्टेज तक आपको भून लेना है। ये देखिए, अब और इसको कढ़ाई में नहीं छोड़ना है, नहीं तो ये गर्म रहेगा तो नीचे जो सूजी होगी ना उसका कलर डार्क होता जाएगा। आपको इसको ट्रांसफ़र कर लेना और ठंडा हो जाने देना है, गर्म में नहीं आपको आगे का प्रोसेस करना है। और जो मैंने मलाई ली थी ना, ताज़ी मलाई, उसको मैंने डाल दिया। इससे क्या होगा, क्योंकि हम मावा का यूज नहीं कर रहे हैं, हमारे laddu बहुत ही मलाईदार बनेंगे। तो आप इसका यूज ज़रूर करें, बट बिल्कुल ताज़ी मलाई हो तभी डालें, नहीं तो आप घी का ही यूज़ करें, आप इसको नहीं डालें।
और मैंने इसमें पहले अभी हाफ मिल्क डाला है, पहले हम इसको मिक्स कर लेंगे क्योंकि गुठलियाँ हो जाती हैं एक साथ डालने पे। पहले मिक्स कर लें, आप इसे अच्छे से मिक्स करें, इसमें बड़े बड़ी गुठलियाँ या चंक्स नहीं रहने चाहिए, नहीं तो जब आप इसे भूनेंगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। और ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी देख लीजिए आप, ऐसे लग रहा है ना अभी थोड़ा लूज। इसको कवर करके बीस मिनट के लिए हम रेस्ट देंगे। उसके बाद हम इसमें आगे का प्रोसेस करेंगे जिससे सूजी हमारी फूल कर अच्छे से सेट हो जाएगी। उसके बाद हम इसमें आगे का प्रोसेस करेंगे। और देखिए बीस मिनट हमें हो गया है। ऐसी और मज़ेदार रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। और ये देखिए अब आपको थोड़ा थिक दिख रही है ना, पहले बहुत ज़्यादा आपको इसका लूज दिख रहा होगा टेक्सचर, अब थोड़ा थिक हो गई फूल कर। तो चलिए अब हम इसमें घी डालकर भूनेंगे। तो मैंने अभी इसमें वन टेबल स्पून जितना घी डाल दिया है, क्योंकि अभी हम सूजी नहीं भूनेंगे, पहले हम ड्राई फ्रूट को थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। इससे क्या होगा, क्रंची फ्लेवर भी आएगा। और जब हम laddu अगर रख कर खाएंगे ना, क्योंकि हम laddu को स्टोर करके खा सकते हैं, तो अगर हम कच्चे ड्राई फ्रूट डालते हैं तो थोड़ा उनमें स्मेल आने का डर रहता है। तो अगर हम रोस्ट कर लेंगे तो फिर इतना जल्दी उनमें स्मेल नहीं आता और क्रंची भी हो जाते हैं। तो आप थोड़ा सा उन्हें रोस्ट कर लें और अपने मनपसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। और देखिए जब उनका कलर चेंज हो गया तभी मैंने इसमें किशमिश डाला। किशमिश क्योंकि बहुत जल्दी रोस्ट हो जाती है। अब मैंने गैस को ऑफ कर दिया क्योंकि कढ़ाई में हीट है ना, तो उसी पर ये रोस्ट हो जाएगी। और फटाफट अब हम इनको ट्रांसफ़र कर लेंगे। और अब घी हम इसमें बढ़ा देंगे क्योंकि हमें ज़्यादा क्वांटिटी में अब घी चाहिए, इसीलिए मैंने फोर टेबल स्पून जितना लिया था। अब गैस को मैंने ऑन कर लिया है, बिल्कुल लो रखा है और मैंने सूजी डाल दी है। अभी आपको लग रहा होगा कि घी बहुत ज़्यादा है और अलग अलग दिख रहा है, बट अभी देखिएगा ये पूरा एब्जॉर्ब कर लेगी। और अभी हम आगे और इसमें घी डालेंगे दो से तीन बार रिपीट करके। ये सारा घी तो अभी एब्जॉर्ब हो जाएगा इसमें। रियली जब हम भूनते हैं ना घी के साथ में, एक एक दाना इसका खिल जाता है। बट आपको गैस को बिल्कुल बढ़ाना नहीं है। मैंने एडजस्ट करते हुए भूना, बीच में थोड़ा सा मैंने इसे लो मीडियम किया और बीच बीच में बिल्कुल लो पर ही मैंने इसे भूना है, बट हाई आपको बिल्कुल नहीं करना। और देखिए इसमें वन टीस्पून भर के मैंने घी फिर से डाला है और एक स्पून और डाला, टोटल मैंने टू टीस्पून जितना डाल दिया है इसमें। अभी मैं इसमें एक बार और घी का एक से दो बार यूज़ करूँगी। ये देखिए टू टीस्पून जितना मैंने फिर से डाला है। जब जैसे जैसे ये ड्राई होता जाएगा आप एक से दो बार डालें, बट ज़्यादा नहीं डालना है आपको, एक से दो चम्मच जितना ही डालना है भर के। इससे ही हमारी सूजी अच्छे से इसका दाना दाना खिल जाएगा, फूल जाएगा। और भूनते जाना है। अगर लगे कि बहुत ज़्यादा लो है तो थोड़ा सा आप फ्लेम बढ़ा लें और फिर बीच में बिल्कुल लो कर लें। ऐसे भी आपको बीस से पच्चीस मिनट लग जाएगा। घड़ी के देखते हुए मैंने भूना है, मुझे बीस से पच्चीस मिनट लग गया था, आपको भी इतना ही टाइम लगेगा।
आपके बर्तन पे भी डिपेंड करता है, बट हाँ आपको हाई पे नहीं भूनना, ये याद रखना है। इसीलिए मैं बोलती हूँ कि वीडियो को स्किप मत किया करें, जिससे कभी भी कोई रेसिपी आप ट्राई करेंगे तो फ्लॉप नहीं होगी, जब आप अच्छे से समझ पाएंगे। अगर समझ नहीं आता तो रिपीट करके देख कर तभी ट्राई करें। और ये देखिए अब बिल्कुल कैसे बिल्कुल ये खिला खिला एक एक दाना इसका हो गया और कितनी ड्राई हो गई है। पहले आपने देखा था बिल्कुल हलवे जैसा टेक्सचर था, अब देखिए कैसा है, बिल्कुल ये एक एक दाना खिल गया। मैंने गैस को ऑफ करके इसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है। और आपको बहुत ज़्यादा गर्म हो तभी इसमें नहीं डालना है चीनी को, तगाड़ चीनी जो भी यूज़ करें, बट बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं करना। नहीं अगर बिल्कुल कम्प्लीटली ठंडा हो जाएगा तो इसमें फिर ये तगाड़ जब हम मिक्स करेंगे ना तो बिल्कुल ये रफ रहेगा, तो laddu बाइंड नहीं होगा। मैंने इतना गरम पे डाला है कि मैं इसे हाथ से टच कर सकती हूँ। थोड़ा सा गरम लग रहा है हाथ पे तो वो फ्रेंड्स आप एडजस्ट कर सकते हैं, थोड़ा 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 हाथों को हल्के हल्के हाथों से इसमें मिलाते जाएं। और देखिए मैंने थोड़ी सी इसमें ताज़ी मलाई और डाली है, मैंने इसलिए डिवाइड कर लिया था, थोड़ी सी मैंने पहले डाली थी और थोड़ा सा मैंने बाद में डाला। इससे laddu हमारे बहुत ही मलाईदार बनेंगे। और अगर आपको फिर भी ये लगे कि ड्राई है तो थोड़ा सा दूध के छींटे मार लें, थोड़ा सा घी डाल दें आप। बट देखिए मेरा परफेक्ट है, मैंने मलाई डाला तो ये बिल्कुल परफेक्ट हो गया। और देखिए कितने आसानी से बन रहा है ना, और कितना इसका दाना खिला खिला और सूजी भी कितनी परफेक्ट भुनी हुई है। अगर आप भी बनाएंगे ना तो रियली फ्रेंड्स आपके भी laddu ऐसे ही दानेदार बनेंगे और आप इन्हें स्टोर करके खा सकते हैं, या आप ट्रैवल में कहीं जा रहे हो तो इनको लेकर जा सकते हैं। और देखिए अगर वैसे नहीं बनता ना एक हाथ से तो आप ऐसे बना लें जैसे बेसन का laddu बनाया जाता है। ये देखिए ऐसे दो हाथों का यूज़ करके, और देखिए मैंने सारे बना लिए हैं। देखिए कितना परफेक्ट कलर और एक एक दाना इसका खिला खिला कि देखकर किसी को भी मुंह में पानी आ जाएगा। ये देखिए कितना परफेक्ट टेक्सचर है इसका। आप भी बनाएंगे ना तो आपके भी ऐसे ही बनेंगे। इसके आगे सारे मिठाइयों का टेस्ट आपको फीका लगेगा। और ये देखिए I hope friends मेरी ये सूजी का laddu recipe आपको पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने फ्रेंड्स और के साथ, और लाइक बटन को प्रेस करने के बाद कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी। और चैनल पर फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना, जिससे मेरी आने वाली न्यू वीडियो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और आप भी बनाना तो मुझे फीडबैक ज़रूर बताना। और मेरे चैनल पर और भी स्वीट्स रेसिपी अपलोड हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। Thanks for watching my video, love you too family. अगर आपने मेरी ये वाली रेसिपी नहीं देखी तो जाइए मेरे चैनल पर देखिए, और मैं फिर मिलूंगी आपसे एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।